फटाफट लिमिट पॉइंट के बारे में समझ लेते हैं। आप सबको ऐसे आप सब परिचित हो लिमिट पॉइंट किसे कहते हैं, तो वो आप फर्स्ट जो सॉरी फिफ्थ सेम में आपने पहला जो यूनिट आपने पढ़ा था उसमें लिमिट पॉइंट और ये सारी बातें आपने डिस्कस की थी। लेकिन आइए मैट्रिक स्पेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको चर्चा आपको ज़रा बता दूँ कि लिमिट पॉइंट होता क्या है। जैसे एक्स डी कोई मैट्रिक स्पेस है, ठीक है, और एस कोई ए का सबसेट है, सॉरी एक्स का कोई सबसेट है, S is subset of A, ठीक है। Then a point P belongs to X is said to be limit point of S if every NBD of P contains a point of S other than P। यानी P का जो भी नेबरहुड हो, P का जो भी नेबरहुड हो वो S के पॉइंट को कंटेन करे अदर देन P, यानी P के अतिरिक्त, ठीक है। तो आप सबको पता है कि अगर P को हम सेंटर मान ले और इसके नेबर के बारे में बात करें तो नेबर क्या होता है, नेबर इसके आसपास का ही होगा। तो भाई कोई ना कोई रेंज लेंगे और नेबर हमेशा दोनों साइड में सेम डिस्टेंस लेते हैं, तो आर रेंज ले लेते हैं। और आप सबको पता है कि आर रेंज चाहे कितना भी छोटा रेंज हो उसमें बहुत सारे पॉइंट्स होंगे, infinite, infinite number of points होंगे। अगर उन सारे पॉइंट्स का आप कनेक्शन लेते, कलेक्शन करते हो तो क्या लिखोगे, डे एक्स पी, ठीक है, लेस देन क्या करोगे, आर। तो अच्छा, एस, ऐसे सारे पॉइंट्स के कलेक्शन को ही आप क्या बोलते हो, इसे बोलते हो एस पी आर, बोलते हो क्या, ओपन स्फीयर। तो ये ओपन स्फीयर हो गया, मतलब पी का जो दोनों साइड के जो पॉइंट्स होंगे वो क्या होंगे, ओपन स्फीयर हो जाएँगे, मतलब बी पी के दोनों साइड के पॉइंट। अगर वह एस का लिमिट पॉइंट है तो वो क्या करेगा, पी का जो नेबर होगा वो एस के पॉइंट को तो रखेगा ही रखेगा। मान लीजिए ये एस है तो एस के पॉइंट को जरूर रखेगा, ठीक है, अदर देन पी, ठीक है। अगर ऐसे भी आप करते हो तो पी को आप डिलीट करके बात करोगे, ठीक है, मतलब पी भले ही यहाँ दिख रहा हो लेकिन आपको क्या करना है, आपको पी को छोड़ करके बात करना है, ठीक है। भले ही पी उस सेट में हो लेकिन पी का होना या न होना जरूरी नहीं है, जरूरी है पी के नेबरहुड का होना, इस बात का आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्या ध्यान रखना है कि पी चाहे रहे उस सेट में चाहे न रहे, लेकिन पी का नेबरहुड उस सेट में होना चाहिए, तब पी उस सेट का क्या कहलाएगा, लिमिट पॉइंट कहलाएगा। तो इसका, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एस पी आर, यानी ये पी का दोनों साइड के पॉइंट्स हो गए जो कि, अ, इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होंगे, ठीक है। और ये जानती हैं आप, ये हर ओपन स्फीयर ओपन सेट होता है, तो ये एक सेट भी है या एक ओपन सेट है, उसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होंगे, ठीक है। माइनस पी, चलिए पी को माइनस कर लेते हैं, तो पी को डिलीट कर दिया आपने, तो ये पी का डिलीटेड एनबीडी नेबरहुड हो गया। Intersection S is equals to phi, no, not equals to phi. क्यों not equals to phi? क्योंकि पी को छोड़ करके ये पी का नेबरहुड है, और क्योंकि ये इस सेट एस का ये पी लिमिट पॉइंट है, इसलिए पी के नेबर के पॉइंट एस में होंगे, यानी पी का जो नेबरहुड है वो एस में होगा, तो इसलिए एस के साथ उसका इंटरसेक्शन फाई नहीं हो सकता। तो this is the definition of limit point, ठीक है, ये डेफिनेशन हो गया लिमिट पॉइंट्स का।
डिराइव्ड सेट क्या होता है? डिराइव्ड सेट, तो डिराइव्ड सेट का डेफिनेशन होता है collection of all limit points, है ना, यानी किसी सेट के सारे लिमिट पॉइंट का जो कलेक्शन होगा उसे डिराइव्ड सेट कहते हैं। जैसे एस कोई सेट लिया मैंने one, one by two, one by three, one by four, hmm, dot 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 tends to, ठीक है। तो इसमें लिमिट पॉइंट कौन है? तो इसमें देखिए ज़ीरो है इसका लिमिट पॉइंट। क्यों ज़ीरो है? क्योंकि ज़ीरो इस सेट में भले ही नहीं है, लेकिन ज़ीरो का जो नेबरहुड होगा वो तो इस सेट में है ना, तो इसलिए डिराइव्ड सेट ऑफ एस कितना हो गया आपका, फाइव हो गया। अगर आपसे किसी सेट का डिराइव्ड सेट पूछ लिया, मान लीजिए derived set of, set of rational number, तो आप क्या बोलेंगे? तो आपको इसका लिमिट पॉइंट ढूंढना पड़ेगा। तो ये बताइए क्यू क्या है, किसका सबसेट है, आर का, आर क्या है, मैट्रिक है, ठीक है। तो क्यू पी आर का सबसेट है, जैसे एस सबसेट ऑफ एक्स लिया था वैसे क्यू सबसेट ऑफ आर ले लिया। अब कोई पॉइंट पी लेता हूँ आर का, ठीक है, अब कोई पॉइंट पी लेता हूँ आर का, तो पी का नेबरहुड सोचते हैं, तो for epsilon greater than zero, P minus epsilon, P plus epsilon, ठीक है, माइनस पी, यानी पी को छोड़ करके, पी को छोड़ डिलीट करिए और इंटरसेक्शन क्यू देखिए। अब बताइए क्या होगा, फाइव क्या not five, तो not five. क्यों not five? क्योंकि पी के नेबरहुड में इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेशनल्स होंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ इरेशनल्स होंगे पी के अतिरिक्त, ठीक है। तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेशनल्स होंगे तो भाई क्यू तो रेशनल है ना, तो पी को छोड़ करके जो इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेशनल्स है वो, वो तो क्यू के साथ इंटरसेक्शन करेंगे, मतलब इसका पी का नेबरहुड क्यू में होगा, मतलब नॉट इक्वल टू फाइव आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब सीधा सीधा हुआ कि जो भी पी है जो आर में है वो क्यू का लिमिट पॉइंट है। तो ये पी आर का कौन है, पी आर का आर्बिट्री है। आर्बिट्री का मतलब सारे के सारे आर के एलिमेंट को आप चॉइस कर सकते हो इस तरीके से। तो इस तरीके डिराइव सेट ऑफ क्यू क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आर। अच्छा, आपसे कहा जाए डिराइव सेट ऑफ जेड क्या होगा, तो derive set of Z, Z मतलब सेट ऑफ इंटीजर्स, तो ये क्या होगा, तो ये होगा फाइव। वाई फाइव, क्योंकि जेड जो है आर का सबसेट है, आर का कोई एलिमेंट पी लीजिए, ले लिया आपने, और पी का नेबरहुड लीजिए, P minus epsilon P plus epsilon. अब बताइए ये तो स्मॉल नेबरहुड है ना, स्मॉल डिस्टेंस का है ना ये एप्सिलॉन, तो क्या इसके बीच में इनफाइनाइट नंबर ऑफ इंटीजर्स आएंगे? क्योंकि पी भले ही मान लीजिए पी इंटीजर ही ले लीजिए, क्योंकि पी आर का है तो पी जेड में सम हो सकता है वो, तो मान लीजिए पी इंटीजर लीजिए, लेकिन पी अगर इंटीजर लेती हैं तो पी का नेबरहुड में थोड़ी इंटीजर होता है, और वैसे भी आपको पी डिलीट कर देना है, तो पी डिलीट करेंगे तो पी के नेबर में इंटीजर्स थोड़ी आएंगे। इसका मतलब इंटरसेक्शन जेड क्या होगा आपका, क्या हो जाएगा five. That means no any real number is limit point of Z, that means you can say that derived set of Z is equals to phi. Similarly derived set of, uh, natural number is also be phi. और याद रखिएगा जो भी काउंटेबल सेट है, जैसे एन काउंटेबल सेट है, जेड काउंट सेट, काउंटेबल सेट है, तो ये जो काउंटेबल सेट है जैसे जेड टाइप के, एन टाइप के, और जिसके पॉइंट आइसोलेटेड हैं, जिसके पॉइंट कैसे हैं, आइसोलेटेड हैं, तो उनका जो है जैसे जेड टाइप एन टाइप, तो इनका जो डिराइव्ड सेट होगा वो क्या होगा, फाइव हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, और आप बुक थोड़ा सा उठाइएगा, पढ़िएगा, क्योंकि थोड़ा सा आप पढ़ेंगे तभी होगा, क्योंकि ये रियल एनालिसिस है। और मैं चाहता तो इसका मैं आप लोगों को ऑनलाइन वीडियो भेज देता, सॉरी ऑनलाइन आपसे चैट करता उस तरीके से, जैसे जूम के थ्रू, बट मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि जूम के थ्रू आप अच्छे तरीके से इसको समझ पाओगे। और क्योंकि वीडियो बना के अगर आपको भेजूंगा तो आप बार बार रिपीट करके इसको देख सकते हो, ठीक है। बातें अगर बीच में नहीं समझ में आती तो आप रिपीट करके दे सक देख सकते हो, तो बेटर रहेगा। तो मुझे लगता है ये बेटर पड़ेगा। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम होती है आप पूछिएगा, और उसके बाद भी प्रॉब्लम होती है तो मैं देखूंगा, कोई जो है उस तरीके से हम चर्चा करेंगे फिर बाद में।